नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine, बहुत ही फेमस मेडिसिन जिसका यूज ओनली फॉर मेल्स में किया जाता है। मेल्स की पर्सनल प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जब वीर्य में बहुत ज्यादा पतलापन आ जाता है, स्पर्म काउंट बहुत ज्यादा लो हो जाते हैं, जेनाइटल ऑर्गन्स पूरी तरह से ढीले हो जाते हैं, पेनिस में बिल्कुल भी कड़कपन नहीं आता, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। और भी ऐसी बहुत ही बारीक प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, जिसका नाम है दोस्तों nuphar leuteum. nuphar leuteum बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine है, बहुत ही फेमस मेडिसिन है। इसका यूज आपको किस तरह से करना है, कब तक रेगुलरली इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, किस तरह से इस मेडिसिन का आपको यूज करना है, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। साथ ही साथ तीन मेडिसिन के साथ इसका कंपैरिजन बताऊंगा कि क्या कंपैरिजन करके आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, क्या कंपैरिजन मेडिसिन का यूज करके आप अपनी मेडिसिन का चयन कर सकते हैं, क्या मेडिसिन और साथ में ऐड करके आप अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, आपने एग्नस कास्टस के ऊपर मेरा वीडियो देखा होगा, कैलेडियम के ऊपर मेरा वीडियो देखा होगा, और यह मैं वीडियो बना रहा हूं nuphar leuteum के ऊपर, और एक वीडियो आपने लाइकोपोडियम के ऊपर भी मेरा वीडियो देखा होगा। क्या कंपैरिजन हमें देखने को मिलेंगे, तब हम selection of potency, selection of medicine का चयन करें ताकि हमारे शरीर में जो भी प्रॉब्लम्स है वह पूरी तरह से ठीक हो सके। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझे और मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम्स है, यदि आप अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहते हैं तो रात्रि नौ बजे आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे nuphar leuteum मेडिसिन के वेलमार्क कीनोट सिम्टम के बारे में। Impotence is the well mark keynote symptom of this nuphar luteum medicine. दोस्तों, जब पेशेंट्स को इंपोर्टेंसी आ जाती है, उनका स्पर्म काउंट जो होता है बहुत ही ज्यादा कम हो जाता है। जब भी आप पैथोलॉजी में जाते हैं और स्पर्म काउंट टेस्ट करवाते हैं तो आपका स्पर्म काउंट जो है बहुत ही ज्यादा कम हो जाता है, आपका वीर्य जो है बहुत ही ज्यादा पतला हो जाता है। तो उस कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जब पेशेंट्स के पेनिस जो है पूरी तरह से रिलैक्स हो जाते हैं, जेनाइटल ऑर्गन्स पूरी तरह से रिलैक्स हो जाते हैं, तो इसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। मदर टिंचर फॉर्म में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ। मदर टिंचर फॉर्म में यूज करना है। एक कप पानी में बीस बूंद सुबह, बीस बूंद दोपहर में, बीस बूंद रात में, कंटिन्यू छह महीने तक इस मेडिसिन का यदि आप यूज करते हैं तो आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाती है। और भी क्या मेडिसिन हम साथ में चलाएंगे ताकि आपकी और भी जो समस्याएं हैं साथ में वह भी ठीक हो सकती है। वीडियो के लास्ट में आपको तीन मेडिसिन के बारे में बताऊंगा।
दोस्तों, आपने काफी पेशेंटों को देखा है जिन पेशेंटों को भी नाइट फॉल्स की प्रॉब्लम हो जाती है, उन्हें ड्रीम्स आते हैं, सपने आते हैं और नाइट फॉल की जब उन्हें प्रॉब्लम हो जाती है तो बहुत ज्यादा वह थका थका महसूस करते हैं, उनके स्वभाव में बहुत ज्यादा चिड़चिड़ापन आ जाता है, बहुत ज्यादा उन्हें वीकनेस महसूस होती है, तो वह nuphar leuteum mother tincture form में यूज कर सकते हैं। इसका वेलमार्क कीनोट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है। यह स्पर्मोटोरिया के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। साथ ही साथ प्री मेच्योर इजुकुलेशन की प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। वीडियो के नीचे बहुत ज्यादा कमेंट आते हैं, पर्सनल कमेंट आते हैं व्हाट्सएप में कि डॉक्टर साहब ईडी की प्रॉब्लम्स हो गई है, प्रीमेच्योर एजुकेशन की प्रॉब्लम है, कुछ इफेक्टिव मेडिसिन बताएं। तो उनके लिए यह बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है nuphar luteum. Nuphar luteum mother tincture form में यूज करेंगे क्योंकि यह हमारे ब्रेन में बहुत ही अच्छा काम करती है। ब्रेन में जब पेशेंट्स के स्वभाव में बहुत ज्यादा चिड़चिड़ापन आ जाता है, बहुत ज्यादा उनको तनाव होता है, जब भी वह ऑफिस में काम करते हैं, ऑफिस में काम करने के कारण बहुत ज्यादा माइंड में स्ट्रेस हो जाता है, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। माइंड को यह रिलैक्स करती है। जब भी आप परफॉर्मेंस करने जाते हैं तो यह बेटर रिजल्ट्स देती है। पर साथ में हमें कुछ मेडिसिन और ऐड करनी होती है। जब हम यहाँ मेडिसिन ऐड कर लेते हैं तो हमारी जो ईडी की प्रॉब्लम्स है, जो स्पर्म काउंट लो हमारे हो रहे हैं, तो वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट इसका लक्षण हमें यहाँ देखने को मिलता है जब पेशेंट्स को डायरिया की प्रॉब्लम्स हो जाती है। काफी पेशेंटों को आपने देखा होगा, वह यह समझते हैं कि हमें यह जो डायरिया हो रहा है, अर्ली मॉर्निंग जो डायरिया हो रहा है, वह हमें स्ट्रेस और एंजाइटी के कारण हो रहा है। पर कई कारण से यह होता है। जो डायरिया होता है इसका अर्ली मॉर्निंग डायरिया होता है, सुबह के चार बजे इन्हें पानी के जैसे पतले जैसे दस्त होते हैं और एंजाइटी और स्ट्रेस की प्रॉब्लम हमें इसमें देखने को मिलती है और यहाँ फिर धीरे धीरे करके इम्पोर्टेंसी के शिकार होने लगते हैं। तो इसका जो मैंने शुरुआत में ही आपको वेलमार्क कीनोट सिम्टम बताए हैं, तो यदि यहाँ इस तरह के आपको सिम्टम देखने को मिल रहे हैं, एंजाइटी, स्ट्रेस हो रहा है और डायरिया की सिम्टम आपको देखने को मिल रही है, तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। मदर टिंचर फॉर्म में यूज करना है, छह महीने तक रेगुलर आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों, जब किसी भी पेशेंट्स के जेनाइटल पूरी तरह से रिलैक्स हो गए हैं, इरेक्शन बिल्कुल प्रॉपर तरीका से नहीं आता, बहुत सारी इच्छाओं के आप परफॉर्मेंस करने की काफी कोशिश करते हैं पर इरेक्शन पूरी तरह से नहीं आता, कंप्लीटली, समझ रहे हैं आप, ध्यान दीजिएगा, कंप्लीटली जेलाइटन ऑर्गन रिलैक्स हो जाते हैं जब इरेक्शन प्रॉपर तरीका से नहीं आते, प्रीमेच्योर एजुकेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। मदर टिंचर फॉर्म में यूज करें, साथ ही साथ आप Agnus castus mother tincture add करें। एग्नस कास्टस में भी यह लक्षण हमें देखने को मिलता है, तो nuphar luteum was Agnus castus medicine, आप दोनों को साथ में मिलाकर यूज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम्स। दोनों को बराबर इक्वल मात्रा में बराबर मिला लीजिए। एक कप पानी में तीस बूंद सुबह, तीस बूंद दोपहर में, तीस बूंद रात में कंटिन्यू छह महीने तक यूज करिए, आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। बहुत ही अच्छा काम करती है। वीडियो के लास्ट में एक मेडिसिन बताऊंगा, यदि साथ में आप ऐड कर लेंगे तो आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी।
नेक्स्ट लक्षण आता है जब पेशेंट्स को यूरिन पास होती है, यूरिन पास करते समय सीमन का डिस्चार्ज होते रहता है, हल्का हल्का पतला पानी जैसे निकलता रहता है, तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। बहुत सारे ऐसे यंग एज के आपने लड़के देखे होंगे जहां आप भी फोन में बात करते हैं, सीमन हल्का हल्का डिस्चार्ज होते रहता है, तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी पुरुष मल त्याग करता है, मल त्याग करने के बाद सीमन डिस्चार्ज होते रहता है, हल्का हल्का पानी जैसा पेनिस से निकलता रहता है। जब भी वह कॉन्स्टिपेशन की पेशेंट्स को प्रॉब्लम होती है, जब भी वह मल त्याग करते हैं और मल त्याग करने के बाद हल्का सा स्पर्म डिस्चार्ज होता है, जिसे हम प्रोस्टेटिक फ्लूइड कहते हैं, कई बार पेशेंट्स को प्रोस्टेटिक फ्लूइड निकलता है, तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव इसके रिजल्ट्स हमने देखे हैं। कई बार पेशेंट्स कंप्लेंट करते हैं कि सर मैं फोन में बात करते रहता हूँ, हल्का हल्का सा डिस्चार्ज हमें देखने को मिलता है, तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी वह डिस्चार्ज धीरे धीरे करके होने लगता है तो पेशेंट इंपोर्टेंसी की शिकार होते ज्यादा हो जाते हैं, प्रीमेच्योर एजुकेशन की पेशेंट शिकार हो जाते हैं, तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। इस कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज करें, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए मैं आपको डिसीज बाद में बता देता हूं, पहले कंपैरिजन आपको समझा देता हूं। देखिए एग्नस कास्टस में पेशेंट्स के जो जेनिटल ऑर्गन होते हैं पूरी तरह से रिलैक्स हो जाते हैं, पर उन्हें इच्छा होती है। एग्नस कास्टस में पेशेंट्स की इच्छा होती है, करना सब कुछ चाहते हैं पर कर कुछ नहीं पाते। दूसरे नंबर पे आता है यहाँ पे जो मैं आपको शो कर रहा हूँ nuphar leuteum. nuphar leuteum में जेनिटल ऑर्गन्स पूरी तरह से रिलैक्स हो जाते हैं, पर पेशेंट्स को इच्छा बिल्कुल भी नहीं होती। नाइट फॉल्स की इसमें प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है, सीमन बिल्कुल भी इनका पतला हो जाता है, वीर्य बहुत ज्यादा पतला हो जाता है। Lycopodium is the well marked keynote symptom of this impotency. Impotency हमें देखने को मिलती है, इसमें जेनिटल ऑर्गन रिलैक्स हो जाते हैं, पर प्रोस्टेट की प्रॉब्लम हमें पेशेंट्स में देखने को मिलती है, तब हम पेशेंट्स को लाइकोपोडियम मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों कैलेडियम। कैलेडियम में हमें यहाँ लक्षण देखने को मिलता है अर्ली डिस्चार्ज, इंपॉर्टेंसी और मीठा पसीना आता है पेशेंट्स को, और इरेक्शन प्रॉपर तरीका से नहीं आते, तो इस तरह के लक्षण आपको देखने को मिल रहे हैं, तो आप कैलेडियम मेडिसिन यूज कर सकते हैं। अब हम आपको जानकारी दे रहे हैं बीमारी के बारे में। देखिए क्या क्या बीमारी आपको देखने को मिल रही है, मैंने सिम्टम आपको बता चुके हैं, पर मैं आपको मेन पॉइंट यहाँ पे यहाँ बता देता हूँ कि इस बीमारी में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। पहले नंबर पे आता है दोस्तों स्पर्मोटोरिया। यदि आप स्पर्म काउंट बढ़ाना चाहते हैं, आपका वीर्य बहुत ज्यादा पतला हो गया है, तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। यदि आपको नाइट फॉल्स की प्रॉब्लम है तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। यदि आप आपको इंपॉर्टेंसी की प्रॉब्लम्स हो गई है तो इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं। प्रीमेच्योर एजुकेशन की प्रॉब्लम हो गई है तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं।
यदि आप परफॉर्मेंस कर सकते करते हैं, परफॉर्मेंस करने के कारण बहुत जल्दी वीर्य इजैकुलेट हो जाता है, तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। किस तरह से इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, एक कप पानी आपको लेना है, गुनगुना पानी लेना है, 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर में, 20 बूंद रात में, कंटिन्यू 6 महीने तक इस मेडिसिन का यूज करें, आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इस तरह से इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि आपको समझने में कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही है तो कमेंट बॉक्स में आप हमसे पूछ सकते हैं। यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी लॉन्ग टर्म डिसीज है तो आप हमसे ऑनलाइन कंसल्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। इसके में मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दे देता हूं, आप हमसे भी ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम्स है। अब मैं आपको एक मेडिसिन के बारे में जानकारी दे रहा हूं जिसका नाम है दोस्तों लाइकोपोडियम। जब भी आप nuphar leuteum medicine use करें तो लाइकोपोडियम मेडिसिन जरूर साथ में यूज करें, क्योंकि लाइकोपोडियम इंपोटेंसी की इस केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। आपको 200 पोटेंसी में रेगुलर 25 दिन तक यूज करना है, इसके बाद इस मेडिसिन का यूज नहीं करना है। बाकी आपकी जो nuphar leuteum medicine है वह कंटिन्यू चलते रहेगी। जब भी आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम होती है, किसी भी मेडिसिन यूज करने से पहले आप अपने पर्सनल डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें, ताकि आपको किसी भी तरह की कोई भी समस्या है और भी रिलेटेड जो समस्याएं होती है वह ठीक हो जाएगी। किसी भी मेडिसिन के कोई भी साइड इफेक्ट्स तो होते नहीं है, फिर भी आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें।
तो मेडिसिन यूज करते समय हमें कुछ परहेज अवश्य करने चाहिए। पहले नंबर पे आता है कच्चा प्याज, आपको कच्चा प्याज बिल्कुल भी नहीं खाना है। दूसरे नंबर पे आता है कच्चा लहसुन, कच्चा लहसुन का उपयोग आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। यदि सब्जी में डल रहा है तो सब्जी के साथ आप यूज कर सकते हैं, जैसे टमाटर सब्जी में डल रहे हैं तो आप ले सकते हैं। खटाई बिल्कुल भी आपको बिल्कुल भी यूज नहीं करनी है। जिस प्रकार से मैं आपको बता रहा हूँ, नींबू का अचार या कच्चा नींबू आप रस लेते हैं तो आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है और किसी भी प्रकार का कोई भी अचार खटाई आपको यूज नहीं करनी है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। ये परहेज हमें इसलिए करने हैं क्योंकि यहाँ जो मेडिसिन की पावर होती है, जो मेडिसिन का डोज हम ले रहे हैं, जैसे वन एम पोटेंसी, थर्टी पोटेंसी और टू हंड्रेड पोटेंसी में हम इस मेडिसिन को ले रहे हैं, तो इसके डोज को, इसकी जो मात्रा होती है हमारे शरीर में कम असर करती है और हमें कम रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इस तरह से होम्योपैथिक में परहेज किए जाते हैं। आप बिल्कुल परहेज करें और आप हमेशा स्वस्थ रहें, कुशल मंगल रहें। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिले, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।